Brother Branham said, you can make an idol out of your church.
भाई ब्रैनम ने कहा, आप अपने चर्च से प्रतिमा बना सकते हैं,
You can make an idol out of your pastor.
आप अपने पास्टर से एक प्रतिमा बना सकते हैं,
You can make an idol out of an evangelist.
आप एक एवेंजलिस्ट से प्रतिमा बना सकते हैं। और मुझे डर है कि यह बहुत कुछ किया जा रहा है।
And I'm afraid that's what a whole lot of what's being done.
वे आदमी की पूजा करते हैं।
They idolize man. Unquote.
अप्रतिषेध। हम स्वर्गदूतों या नबियों की आराधना में विश्वास नहीं करते,
We do not believe in the worship of angels or prophets. But this is still true.
लेकिन यह अब भी सत्य है। परमेश्वर केवल एक व्यक्ति से बात करता है, केवल एक नबी।
God only talks to only one man, a prophet.
शुभ प्रभात।
Good morning.
यह 18 मार्च 2023 है।
It's March 18th, 2023.
यहाँ एक पत्र है भाई जोसेफ ब्रैनम की ओर से।
This is a letter for Brother Joseph Branham. Dear one in a million,
प्रिय लाखों में एक, मैं बहुत लंबे समय से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ।
I have been waiting for you so long. You are my darling sweetheart,
तुम मेरी प्यारी हृदय प्रिय हो और मैं तुमसे बहुत प्रेम करता हूँ।
and I love you so much. As I promised you, I have been making you a new home where we will live together throughout eternity.
जैसा कि मैंने तुमसे प्रतिज्ञा की थी, मैं तुम्हारे लिए एक घर बना रहा हूँ जहाँ हम अनंतता तक एक साथ रहेंगे।
I have made everything exactly like you like them.
मैंने हर एक चीज को ठीक वैसा ही बनाया है जैसा तुम उन्हें पसंद करते हो।
I can now look at you and see.
अब मैं तुम्हारी ओर देख सकता हूँ और मैं देखता हूँ तुम मेरी ही प्रतिबिंब हो।
You are the very reflection of me. You have my very character,
तुम्हारे पास मेरा चरित्र है, मेरा सांस, मेरी हड्डियां, मेरी वही आत्मा।
my flesh, my bones, my same spirit,
तुम मेरा वही सब कुछ हो, बिल्कुल ठीक वही।
my same everything, just exactly. You have become one with me.
तुम मेरे साथ एक बन गए हो।
I sent my mighty angel to earth to call you out of Satan's Eden.
तुम्हें शैतान के अदन से बाहर बुलाने के लिए मैंने अपने सामर्थी दूत को भेजा है।
I sent him so he could express my thoughts, my attributes,
मैंने उसे इसलिए भेजा जिससे कि वह मेरे विचारों, मेरे गुणों को व्यक्त कर सके और तुम्हें आने वाली बातों के बारे में बता सके।
and tell you of the things that are to come. I used his mouth and his voice to express them.
मैंने उन्हें व्यक्त करने के लिए उसके मुंह का और उसकी आवाज का उपयोग किया है। उसके ये कहने के बाद मैंने उन्हें पूरा किया है, क्योंकि आकाश और धरती टल जाएंगे, लेकिन मेरा वचन जो तुम्हारे लिए है कभी भी विफल ना होगा।
And after he said them, I brought them to pass, because heavens and earth will pass away, but my word to you shall never fail.
मैं जानता हूं कि जब तुमने मुझे मेरे दूत की आवाज को उपयोग करते हुए सुना तो तुम अपने हृदय की गहराई में जान गए कि यह वो नहीं था, वो मैं था जो तुमसे बात कर रहा था।
I know when you heard me speak using my angel's voice, you would know deep within your heart that wasn't him. It was me speaking to you. It was me sending you a love letter, telling you I have chosen you to be my sweetheart bride.
यह मैं था तुम्हें एक प्रेम पत्र भेज रहा था, तुम्हें बता रहा था, मैंने तुम्हें अपनी हृदय प्रिय दुल्हन होने के लिए चुना है।
In my eyes, there is no one like you.
मेरी दृष्टि में तुम्हारे जैसा कोई नहीं है, कोई भी तुम्हारे स्थान को नहीं ले सकता।
No one can take your place.
तुम मेरे प्रति सच्चे और विश्वास योग्य बने रहे हो।
You have stayed true and faithful to me.
जब मैं तुम्हारी ओर देखता हूँ तो मेरा हृदय आनंद से खिल उठता है।
When I look at you, my heart sings with joy. When I told you, be very careful, sweetheart, what you listen to.
मैंने तुम्हें बताया था, बहुत ही सावधान रहना, हृदय प्रिय।
There will be many anointed ones using my words,
तुम जो सुनती हो, वहाँ मेरे वचनों का उपयोग करने वाले बहुत से अभिषिक्त लोग, लेकिन वह झूठे हैं।
but they are false. You understood my warning by revelation and stayed true and faithful to my voice.
तुमने प्रकाशन के द्वारा मेरी चेतावनी को समझा और मेरी आवाज़ के प्रति सच्चे और विश्वास योग्य बने रहे। मुझे बहुत गर्व हुआ जब तुमने इसके बारे में ज़ोर लगाते हुए प्रार्थना की कि तुम किस कलीसिया के साथ संगति करो।
I was so proud when you prayed earnestly about what church you fellowship with. I told you to make the right choice
मैंने तुम्हें सही चुनाव करने के लिए बताया था और तुम्हें इसका उदाहरण दिया था कि सही सही कलीसिया क्या है।
and gave you examples of what the perfect church is. You remembered when I said they all carry spirits and chose the perfect church.
तुम्हें याद है जब मैंने कहा था कि वह सभी आत्मा को लिए हुए होते हैं और तुम्हें सही कलीसिया को चुनना है।
I even told you to be very careful who your pastor is.
मैंने तुम्हें यहाँ तक कि यह भी बताया था कि इसके बारे में सावधान रहना कि तुम्हारा पास्टर कौन है।
So you can just imagine how my heart leaped with joy when I saw you stayed with the pastor I sent to bring you to me.
तो तुम बस कल्पना कर सकते हो कि मेरा हृदय आनंद से उछल पड़ा जब मैंने देखा कि तुम मेरे भेजे हुए पास्टर के साथ बने रहे जो तुम्हें मेरे पास लेकर आता है। तुम जानते थे कि यह मेरा पवित्र आत्मा है जो मेरे भविष्यवक्ता में वास करता है, जो तुम्हें मेरी ओर अगुवाई करता है।
You knew it was my Holy Spirit living in my prophet to lead you to me. I remember the day you were so happy and so excited when I called my angel up to a high place so I could show him a preview of you.
मुझे वह दिन याद है जब तुम बहुत ही खुश थे और बहुत ही उत्तेजित थे, जब मैंने अपने दूत को एक ऊँचे शब्द के साथ बुलाया था, जिससे कि मैं तुम्हें तुम्हारा पूर्वावलोकन दिखा सकूँ। हम वहाँ खड़े होकर तुम्हारी ओर देख रहे थे, जब तुम हमारे सामने आगे बढ़ते हुए मसीही योद्धा की धुन पर कदम ताल कर रहे थे।
We were standing there watching you as you marched to the tune of Onward Christian Soldiers in front of us. We loved how you were all dressed in your national garb from where you come from, Switzerland, Germany, and from around the world.
मुझे अच्छा लगा कि जिस तरह से आप अपनी राष्ट्रीय पोशाक में सजे धजे थे, जहाँ से आप आए हैं, जैसे स्विट्जरलैंड, जर्मनी और दुनिया भर से।
Each one in your long hair that was fixed so nice.
हर एक ने अपने लंबे बाल बड़ी अच्छी तरह से बांधे हुए थे।
Your skirts were down neatly.
तुम्हारी स्कर्टें नीचे किनारी तक थी।
I was so proud and excited to show you all to him
मैं आप सभी को उसे दिखाने के लिए बहुत उत्साहित और गर्व था, ताकि वह वापस जा सके और आपको प्रोत्साहित कर सके और आपको बता सके कि उसने आपको वहाँ देखा था।
so that he could go back and encourage you and tell you he saw you there. Every eye was on us.
हर एक आँख हम पर थी।
When a few girls in the back of the line started looking around to other places, he screamed out, Don't do that!
जब कुछ लड़कियाँ जो पंक्ति के पीछे थी यहाँ वहाँ दूसरे स्थानों पर देखने लगी तो वह चला उठा, ऐसा मत करो, कदम को बाहर मत निकालो।
Don't get out of step! When I told You, I was storing up food for you to feed upon.
जब मैंने तुम्हें बताया कि मैं तुम्हारे लिए भोजन को इकट्ठा कर रहा हूँ, जिस पर तुम भोजन कर सको, तो तुम ठीक ठीक जानते थे कि मैं किस बारे में बात कर रहा था।
You knew exactly what I was talking about. You wanted to be my pure word virgin bride.
तुम मेरे शुद्ध वचन कुंवारी दुल्हन बनना चाहते थे। मैंने तुम्हें कभी किसी और के साथ दिखावटी प्रेम प्रदर्शन करते हुए नहीं पकड़ा।
Never did I catch you flirting with anyone else. It was always me, my word, that made me so happy.
यह हमेशा ही मैं था, मेरा वचन था। इसने मुझे बहुत आनंदित कर दिया।
I have chosen you, you to be my bride.
मैंने तुम्हें चुना है, तुम्हें मेरी दुल्हन होने के लिए चुना है।
I am so in love with you, just as you are in love with me.
मैं तुमसे प्रेम करता हूँ वैसे ही जैसे तुम मुझसे प्रेम करते हो।
Don't be discouraged. Be encouraged.
निराश मत होना, उत्साहित हो जाओ, खुश रहो, आनंदित रहो।
Be happy. Rejoice. The day is quickly approaching
वह दिन शीघ्र ही निकट आ रहा है जब मैं तुम्हारे लिए आऊंगा।
when I shall be coming for you. What a wonderful time you'll have.
तुम्हारे पास क्या ही शानदार समय होगा।
To the rest of you, repent.
तुम बाकी के लोगों के लिए पश्चाताप करो, धरती उगल रही है।
The earth is belching. One day, Los Angeles will be laying in the bottom of the sea, just as I told you it would be.
एक दिन Los Angeles समुद्र के तल में पड़ा होगा, जैसा कि मैंने तुम्हें बताया था कि यह ऐसा होगा। इसके ठीक नीचे मेरा क्रोध उगल रहा है।
My wrath is belching right beneath.
मैं उस रेत को ज्यादा समय तक नहीं रोके रखूंगा।
I will not hold that sandbar much longer.
तुम समुद्र में एक मील की गहराई तक खिसकने लगोगे, वापस साल्टन समुद्र में जा गिरोगे।
You will slide into the ocean a mile deep, plumb back to the Salton Sea. It'll be worse than the last day of Pompeii.
ये पंपाई के अंतिम दिनों से भी और बुरा होगा।
I'm going to cleanse the earth fire soon.
मैं शागिर्द ही इस धरती को आग से शुद्ध करने जा रहा हूं।
I will kill everything on it and beneath.
मैं उस पर की और उसके नीचे की हर एक चीज को खत्म कर डालूंगा।
You see what is taking place around the world.
तुम देख रहे हो कि दुनिया भर में क्या बात जगह ले रही है, बिल्कुल जैसा कि मैंने तुम्हें बताया था।
Just as I told you, you see my bride uniting together around my word, just as I told you.
तुम मेरी दुल्हन को मेरे वचन के इर्द गिर्द एकत्रित होते हुए देख रहे हो, जैसा कि मैंने तुम्हें बताया था।
Now is the time.
अब समय आ गया है, अब वो ऋतु है, अपने आप को तैयार करें।
Now is the season. Prepare yourself. This hour of wrath is upon the earth.
उसके प्रकोप का समय धरती के ऊपर है।
Flee while there's time to flee and come into Christ.
दौड़ो जबकि दौड़ने का समय है और मसीह के अंदर आ जाओ।
You're invited to come join us, a portion of his
आपको हमारे साथ जुड़ने के लिए आमंत्रित किया जाता है, दुल्हन का एक भाग।
as we make ourselves ready come by hearing God's voice speak to us and bring us the message, the choosing of a bride, 65 0429E.
जैसा कि हम अपने आप को उसके आगमन के लिए तैयार करते हैं, परमेश्वर की आवाज को सुनने के द्वारा जो हमसे बात करती है और हमारे लिए संदेश को लाती है। एक दुल्हन का चुना जाना पैंसठ जीरो चार उनतीस ई इस रविवार दोपहर बारह बजे जेफरसन विले समय अनुसार भाई जोसेफ ब्रैनम।
This Sunday at 12 p.m. Jeffersonville time. Brother Joseph Branham. Genesis chapter 24, verses 12 through 14.
संदेश सुनने से पहले पढ़े जाने के लिए वचन उत्पत्ति चौबीस अध्याय आयत बारह से चौदह, यशायाह अध्याय तिरवंजा आयत दो, प्रकाशित वाक्य अध्याय इक्कीस आयत नौ।
Isaiah chapter 53, verse 2. Revelation 21, verse 9. This concludes the Eagle's Gathering Letter from the Branham Tabernacle.
ये ब्रैनम टैबरनिकल से पत्र उकाब इकट्ठा हो रहे हैं का समापन है। अन्य भाषाओं में संदेश को प्राप्त करने के लिए आप www.branhamtabernacle.org और www.svfellowship.info पर जा सकते हैं।
www.branhamtabernacle.org and www.svfellowship.info in other foreign languages.
अगली बार तक अगर प्रभु नहीं आ जाते तो प्रभु आपको आशीष दे और शालोम।
Until next time, if the Lord don't come first, God bless you.